हलो जैन दोस्तों, आज हम लोग विधान परसद के विकास के बारे में जानते हैं, आई स्टार्ट करते हैं, प्रत्थक विधान परसद का गठन कब हुआ था? यह हुआ था, चार्टर एक्ट अधनियम 1853 के मात्यम से, नेक्स्ट, विधान परसद में भारती सदस्यों को लेना कब से प्रारम हुआ था? यह हुआ था, इंडियन काउन सिलेक्ट 1861 के मात्यम से, नेक्स्ट, विधान सबा में प्रस्ण पूचने का अधिकार एवं बजट की आलोजना का अधिकार का प्राप्त हुआ? यह प्राप्त हुआ था Indian Council Act 1892 के माध्यम से बजट पर पूर्ण बहस करने का अधिकार कब प्राप्त हुआ यान कि Completely Discussion करने का अधिकार कब प्राप्त हुआ Indian Council Act 1919 के माध्यम से correction 1909 के माध्यम से Next प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली का आरंब कब हुआ है यह हुआ था भारस सरकार अधिनियम 1919 के माध्यम से Next छे प्रांतों में दोई सदनियम विवस्था पिका कि सदनियम के द्वारा प्रारंब हुई थी यह हुई थी भारस सरकार अधिनियम 1935 जानकर यह अच्छी लग हो तो वीडियो को लाइक करें Thank you